हाय हेलो नमस्ते सत श्री अकाल केम छो? वंस अगेन वेलकम बैक और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एग्जांपल नंबर 1.4 यानी ट्वेल्थ एनसीईआरटी का chapter number one electric charge का फोर्थ एग्जांपल टेक्सुअल एग्जांपल के बारे में बात करेंगे यहाँ पे। सो, यहाँ पे बोला गया है Coulomb's law for electrostatic force between two point charges and the Newton's law for gravitation force between two stationary point masses both have inverse square dependence on the distance between the charges and masses. Okay so यहाँ पे ऐसा बोला गया है, समझ लो कि जो हमारा कुलम्स लॉ था, वो कुलम्स लॉ में ऐसा बोला गया था कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स होता है between two charges is inversely proportional to the square of the distance between them. Same situation में जो ग्रेविटेशनल फोर्स था उसमें भी यही बोला गया था कि gravitational force is inversely proportional to the square of the distance between them. So यहाँ पे बोला गया है compare the strength of these forces by determining the ratio for an electron and proton. यानी हमें यहाँ पे ये बोला गया है कि दोनों की स्ट्रेंथ कंपेयर करो, कौन ज्यादा स्ट्रांग है, इलेक्ट्रिक फोर्स ज्यादा स्ट्रांग है या तो ग्रेविटेशन फोर्स ज्यादा स्ट्रांग है, दोनों की कंपेयर करना है। ओके, किसके लिए लेना है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। समझ लो यहाँ पे होगा क्या, एक इलेक्ट्रॉन ले लिया हमने और एक प्रोटॉन ले लिया। सबसे पहले जब इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक फोर्स के बारे में बात करेंगे, ये नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज है, दोनों का अट्रैक्ट करते हैं। अट्रैक्ट करते हैं तो वहाँ पे हम बात करेंगे दोनों के चार्ज के बारे में, क्योंकि electric force due to charge होता है। जब ग्रेविटेशन फोर्स के बारे में बात करें तब हम बात करेंगे मास के बारे में। सो, यही चीज हमें समझनी है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जब हमें कंपेयर करने को बोला गया है तो उसके लिए हम ले लेंगे ratio F E upon F G. E होता है इलेक्ट्रिकल फोर्स, जी होता है ग्रेविटेशनल फोर्स। चलो शुरू करते हैं। सो, जैसे कि समझ लो, सबसे पहले हम लोग ले रहे हैं एक इलेक्ट्रॉन, एक ले रहे हैं प्रोटॉन, और सोच लो कि दोनों के बीच का डिस्टेंस है स्मॉल आर. ओके, अब यहाँ पे दोनों के बीच का डिस्टेंस स्मॉल आर है तो दोनों के बीच का इलेक्ट्रिकल फोर्स की वैल्यू लेते हैं, यानी मोड, तो वहाँ पे हम चार्ज की साइन को कंसिडर नहीं करेंगे। फॉर्मूला ये होता है कि Q1 जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन का जितना चार्ज होता है, Q2 यानी प्रोटॉन का चार्ज, दोनों का चार्ज की वैल्यू तो सेम ही है ना, कितना होता है 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb होता है, और दोनों के बीच का डिस्टेंस आर स्क्वायर. चलो इतनी बात समझ में आ गई। अब यही दोनों के बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बात करें, यानी एफ जी, तो वो होता है जी एम वन यानी mass of electron M two यानी mass of proton upon distance same है आर स्क्वायर. समझ रहे हो? सिंपली यहाँ पे एक प्रोटॉन रखा है, एक इलेक्ट्रॉन रखा है। जैसे कि ये सोच लो कि ये हमारा प्रोटॉन है, ये हमारा इलेक्ट्रॉन है, ये इसके ऊपर दोनों का अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है due to electrical force, due to gravitation force, दोनों तरफ से उनको फोर्स लग रहा है, अट्रैक्शन फोर्स। तो हमें देखना है कौन सा ज्यादा अट्रैक्ट करता है भैया, इलेक्ट्रिकल है या तो ग्रेविटेशन है। तो मुझे कंपेयर करने के लिए क्या करना है, मुझे कंपेयर करने के लिए लेना है ratio, taking ratio of the both the forces, simple सी चीज है। सो यहाँ पे F E upon F G, F E क्या होता है, K E square upon R square upon G M E M P, mass of electron mass of proton upon R square. R square R square यहाँ पे कैंसल आउट हो जाएंगे ऑब्वियसली। सो हमें क्या मिलेगा, तो F E upon F G is equal to, समझ लो, K E square upon G M E M P. चलो ये रेशियो जो है इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दो, क्योंकि हमें यहाँ पे दो केसेस दिए गए। सबसे पहला केस ये दिया गया है for proton and electron, for proton and electron. So यहाँ पे क्या करेगा, अब सबकी वैल्यू रखेगा, सबकी वैल्यू रखेगा तेरा Faizal. F E upon F G is equal to K. अब के की वैल्यू क्या होगी, nine into ten power nine. चलो ई स्क्वायर यानी one point six into ten power minus nineteen the whole square upon G that six point sixty seven into ten power minus eleven newton metre square पर K G square. M E mass of electron that's one point six into ten power sorry mass of proton one point six into ten power minus twenty seven K G और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बन जाएगा nine point one into ten power minus thirty one K G. अब देखो यहाँ पे हर एक चीज कांस्टेंट है, यानी हर एक की वैल्यू आपको याद रखनी पड़ती है। आपको बोलेंगे नहीं कि भाई मास ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको इतना लेना है, वो कांस्टेंट है तो वो आपको याद रखना पड़ेगा। अब जैसे कि समझ लो कि इस तरह से जब कैलकुलेशन आते हैं तो आप लोग थोड़े से कंफ्यूज हो जाओगे। कंफ्यूज होने की कहाँ जरूरत है, मैंने पहले भी बोला था इस तरह से सॉल्यूशन में, इस तरह के कैलकुलेशन में जो भी हमारा टेन पावर टर्म है उसके अलावा जो रहता है उसको अलग कर दो। यानी देखो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, F E upon F G as it is compare कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो nine into one point six into one point six क्योंकि स्क्वायर है, upon six point sixty seven into one point six into nine point one. चलो इतना हमने अलग कर दिया, ठीक है। अब देखो इंटू में ten power nine into ten power minus thirty eight क्योंकि स्क्वायर है, Upon ten power minus eleven, ten power minus twenty seven into ten power minus thirty one. इतनी बात समझ में आ गई? तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इतने का सॉल्व करेंगे, फिर यहाँ पे तो पावर की एडिशन और सब्सट्रैक्शन ही करना है। सो यहाँ पे सब कुछ जब सॉल्व करते हैं तब हमारा आंसर कितना आ जाता है, तो F E upon F G जो आंसर मिल जाता है वो मिल जाता है कुछ इस तरह से two point two seven three into ten power thirty nine, यानी कि F E is equal to two point two into ten power thirty nine times of F G. यानी देख लो कि जो इलेक्ट्रिकल फोर्स है वो ग्रेविटेशनल फोर्स से काफी बड़ा है भैया। अगर एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन रहते हैं तो वहां पे इलेक्ट्रिकल फोर्स की वैल्यू बढ़ जाती है। अब यहाँ पे दूसरे केस में हमें क्या बोला गया था, दूसरे केस में बोला गया था दो प्रोटॉन ले लो भैया, दो प्रोटॉन ले लो, ठीक है। सो जादू हो गया, जादू तो हम करते रहते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि दोनों प्रोटॉन दिए गए हमें। अब जब दोनों प्रोटॉन है तो दोनों के बीच में कहां से अट्रैक्शन बनेगा भैया, दोनों सेम है, दोनों पॉजिटिव है, तो दोनों एक दूसरे से गुस्सा हो गए, यानी कि दोनों के बीच में हो जाएगा रिपल्सन फोर्स। रिपल्सन फोर्स की वजह से वो दोनों एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, बिछड़ जाते हैं। तो इलेक्ट्रिक फोर्स जो रहेगा वो रिपल्सन रहेगा, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स जो रहता है वो ऑलवेज अट्रैक्शन इन नेचर रहता है। अब देखो रेशियो का फॉर्मूला तो यही था ना कि E square upon G M E M P. यहाँ पे एम ई की जगह मैंने एम पी रखा है क्योंकि दोनों प्रोटॉन है। चलो वैल्यू पुटअप करते हैं, किसी को बुरा ना लगे तो हम वैल्यू पुटअप करते हैं बेटा। तो F E upon E F G यानी इलेक्ट्रिकल फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स का रेशियो ले रहा हूं। यहाँ पे nine into ten power nine, क्योंकि के की वैल्यू इतनी है, इलेक्ट्रॉन की वैल्यू बनती है one point six into ten power minus nineteen coulomb the whole square. Square करना मत भूलना भैया, फिर मेरे को मत बोलना। Six point sixty seven into ten power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर, क्योंकि वो ग्रेविटेशनल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। किसने दिया था भैया? हेनरी कैवेंडिश। हाँ, ये सब चीजें भी बीच में याद करते रहो। मास ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन का मास रहता है one point six into ten power minus twenty seven K G. यहाँ पे दोनों मल्टीप्लीकेशन है तो यहाँ पे मैं स्क्वायर कर देता हूँ, किसी को बुरा ना लगे तो हम बेटा यहाँ पे स्क्वायर कर देते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे, जैसे कि मैंने पहले भी बोला कि जो भी टेन के पावर है उसके अलावा जो है उसको अलग कर दो भैया। तो nine into one point six into one point six upon six point sixty seven into one point six into one point six, क्योंकि भैया यहाँ पे भी स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है। अब देखो ऊपर क्या बनेगा, ten power nine into ten power minus thirty eight square है, भूलना मत, फिर मत बोलना हमने तो बोला नहीं था। Upon ten power minus eleven into ten power minus twenty seven यानी फिफ्टी फोर बन जाएगा। अब देखो यहाँ पे ये तो टेन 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 हो जाएगा। अब nine divide by six point sixty seven आपको करना है, और यहाँ पे जो पावर का प्लस और माइनस करना है वो भी आपको करना है भैया, क्योंकि हम तो रहे सर, तो हम लिखेंगे डायरेक्ट आंसर जो बनेगा one point three four nine into ten power thirty six.
यानी समझ लो भैया कि इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो 1.34 point three four into ten power thirty eight times greater है ग्रेविटेशनल फोर्स से। ग्रेटर है which means force of electron यानी electrical force is much greater than बहुत मच ग्रेटर देन है ग्रेविटेशनल फोर्स से। सो, यहाँ पे हमने बी वाला भी सॉल्व कर दिया जहाँ पे हमें बोला गया था कि मैग्नीट्यूड दोनों का स्ट्रेंथ को कंपेयर करना है। फॉर टू प्रोटॉन्स और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन चलो इतनी बात समझ में आ गई। हाँ ये वीडियो थोड़ा सा लंबा रहेगा क्योंकि ये दाखला भी थोड़ा लंबा है। ये सम थोड़ा लंबा है तो अब बी पे आगे बढ़ते हैं। सो बी पे आगे बढ़ते हुए हमें यहाँ पे बोला गया है कुलम्स लॉ क्या बोला गया है? हमें असेलरेशन एस्टिमेट करना है। क्या करना है? एस्टिमेट करना है हमें acceleration estimate the acceleration of electron and proton due to the electric force और their mutual attraction when they आगे का तो वही है। When they are one angstrom apart यानी हमें क्या करना है? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को एक एंगस्ट्रॉम के डिस्टेंस पे रखना है। एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन का हमें क्या करना है? एक एंगस्ट्रॉम के डिस्टेंस पे रखना है। अब देखो, जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, जो नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे प्रोटॉन है, जो पॉजिटिवली चार्ज है। अब देखो, दोनों के बीच में होगा अट्रैक्शन तो दोनों क्या करेंगे? अपनी महबूबा से मिलने के लिए दौड़ना स्टार्ट कर देंगे। अट्रैक्शन फोर्स रहेगा, जैसे अट्रैक्शन फोर्स रहेगा, वो एक दूसरे की तरफ़ दौड़ना स्टार्ट करते रहे तो which means we they are having some acceleration समझ गए? वो क्या करेगी? एक दूसरे की तरफ़ अट्रैक्ट हो रहे हैं, यानी एक दूसरे की तरफ़ दौड़ेंगे तो वो असेलरेशन कितना है ना, वो समझना है हमें, और वही फाइंड करना है। अजी कुछ नहीं करना है। हमें यहाँ पे Newton second law of motion यानी एफ़ इक्वल टू मा का इक्वेशन यूज़ करना है। एफ़ इक्वल टू मा। अब देखो, यहाँ पे जो मास इंटू असेलरेशन की जो मोशन आती है, वो किसके वजह से आती है? इलेक्ट्रिकल फोर्स के वजह से आती है। किसके वजह से आती है? इलेक्ट्रिकल फोर्स के वजह से आती है। यानी असेलरेशन हमें फाइंड करना है that means electrical force upon mass हाँ या नहीं? सही बात है। तो अब देखो, यहाँ पे डायरेक्टली ले लेते हैं तो एफ़ एफ़ यानी K Q one Q two upon R square यानी के क्यू वन कौन है? इलेक्ट्रॉन क्यू टू कौन है? प्रोटॉन दोनों की वैल्यू तो सेम है। डिस्टेंस दिया है हमें वन एंगस्ट्रॉम और उसके बाद यहाँ पे एम बोलो, इतनी बात समझ में आ गई? यानी मैंने क्या किया, ये एफ़ ई की जो वैल्यू है, इसको यहाँ पे मैंने रख दिया है और एम को एज it is मैंने पुटअप किया है। अब क्या करना है हमें डायरेक्ट वैल्यू पुटअप करनी है। किसकी? के की nine into ten power nine into one point six into ten power minus nineteen the whole square क्योंकि E into E E square बन जाएगा ना भैया। अब देखो डिस्टेंस दिया गया है एंगस्ट्रॉम एंगस्ट्रॉम में हमें पसंद नहीं है भैया। क्योंकि सब जब किलोग्राम में दे रहे हैं, सब जब ऐसा यूनिट में जा रहा है तो इसको क्यों एंगस्ट्रॉम में रखना है? हमें वैसे भी डेटा में दिया गया है ten power minus ten metre नहीं दिया है, फिर भी याद रखना है कि नैनोमीटर हो तो माइनस नाइन लेते हैं, एंगस्ट्रॉम है तो माइनस टेन लेंगे। क्योंकि हमको तो सब मीटर में ही पसंद है, ये एंगस्ट्रॉम एंगस्ट्रॉम हमको पसंद नहीं है। तो यहाँ पे ten power minus ten the whole square. और ये जो एम है वो मीटर का नहीं है, मास का है।
ध्यान रखना। अब देखो किसकी बात करेंगे, किसका मास लेंगे, तो चलो हम इलेक्ट्रॉन का एक्सेलरेशन फाइंड करेंगे। तो इलेक्ट्रॉन का मास ले लेंगे जो होता है 9.1 point one into ten power minus thirty one K G. अब देखो यहाँ पे हमें फिर से वही चीज करनी है, nine into one point six into one point six divide by nine point one into, यानी मैंने क्या किया, जो टेन के पावर के, टेन के पावर के अलावा के जो टर्म है उसको अलग रख दिया। अब टेन के पावर वाले term ten power nine, thirty eight, ten power minus twenty, ten power minus thirty one. आज इस सॉल्व करो, आपको एक्सेलरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा। देखो इलेक्ट्रॉन का जो एक्सेलरेशन मिलेगा two point fifty three into ten power twenty two metre per second square, समझ रहे हो। अब हम प्रोटॉन की बात करेंगे, प्रोटॉन के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे K E square upon R square into M, यहाँ पे मास ऑफ इलेक्ट्रॉन था तो यहाँ पे आ जाएगा मास ऑफ प्रोटॉन। वैल्यू सब पुटअप करेंगे, हाँ जी, नौ nine into ten power nine, one point six into ten power minus nineteen the whole square upon ten power minus ten. मैंने पहले ही बोला है मेरे को एंगस्ट्रॉम बैंगस्ट्रॉम पसंद नहीं है, मीटर में ही चाहिए, ठीक है। मास ऑफ प्रोटॉन आपको याद रखना है one point six into ten power minus twenty seven K G. जब इसको सॉल्व करेंगे भैया तो इसकी वैल्यू मिल जाएगी one point three eight into ten power nineteen metre per second square. ये मिल गया दोनों आंसर, यहाँ पे ये सम खत्म हो गया है। अब एक चीज कंपेयर करो भैया, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है ना, उसका एक्सेलरेशन कुछ ज्यादा है, अराउंड समझ लो टू हंड्रेड, टू थाउजेंड टाइम्स ज्यादा है। प्रोटॉन का एक्सेलरेशन कम है, क्यों भैया मुझे ये समझाओ, क्यों भाई प्रोटॉन थोड़ा धीरा है और इलेक्ट्रॉन इतना जल्दी से भाग रहा है अपने प्रोटॉन को मिलने के लिए? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो प्रोटॉन के कंपेयर में कम होता है। कितना कम होता है? अराउंड 2000 टाइम। जैसे कि आपने स्टार्टिंग में कंसेप्ट समझा था कि इलेक्ट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉन का मास जो होता है वो प्रोटॉन के कंपैरिजन में 2000 टाइम स्मॉलर होता है। इसी वजह से जो चीज पतली होती है ना वो जल्दी से दौड़ सकती है और मोटा इंसान जल्दी से दौड़ नहीं सकेगा। सेम सिचुएशन में यहाँ पे प्रोटॉन मोटा है थोड़ा सा और इलेक्ट्रॉन थोड़ा सा जीरो फिगर है, तो इलेक्ट्रॉन क्या है, जल्दी भाग के प्रोटॉन के पास दौड़ के आ रहा है। जब ये थोड़ा मोटा है तो इसका स्पीड थोड़ी कम रह जाएगी, यानी एक्सेलरेशन थोड़ा कम रहेगा। ओके, तो यहाँ पे ये बड़ा वाला सम खत्म करते हैं और आगे बढ़ते हैं 1.5 पे। तो ये वीडियो में हमने 1.4 नंबर का सम सॉल्व कर दिया है। Done, thank you, that's it from my side, bye bye.
You're a superhero.